तो जी नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। मैं हूं आपका दोस्त प्रवीण राणा और आप देख रहे हैं Algo Crab का वीडियो ट्यूटोरियल। दोस्तों, पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि एल्गो कौन सा प्लेटफॉर्म है, इस पे आप ALGO TRADING के अलावा क्या-क्या चीज़ें और कर सकते हैं। आज के वीडियो में हम उससे थोड़ा और आगे बढ़ेंगे और मैं आपको दिखाऊंगा कि आप Charting Platform के थ्रू किस तरीके से सिग्नल्स ले सकते हैं। आज मैं यूज़ करूंगा सुपर ट्रेंड इंडिकेटर का और आपको लाइव ट्रेडिंग करके और आपको लाइव ट्रेडिंग करके दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों, बिना समय गवाए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा व्यूअर्स से कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और बेल और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन भी दबा दीजिए, क्योंकि बिना बेल आइकन दबाए आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन नहीं मिलेगी। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। यहाँ पर मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था साइन अप करने का प्रोसेस, उससे आप साइन अप कर सकते हैं। साइन अप करने के बाद लॉगिन करना है। तो जब लॉगिन किया आपने तो इस तरीके से स्क्रीन आपको दिखाई देती है। पिछले वीडियो में मैंने बताया था कैसे आप बाय सेल कर सकते हो। सबसे पहले आपको क्या करना है, आप, आपको सबसे पहले अपना ब्रोकर यहाँ पर लिंक करना है। लिंक करने के लिए आप ब्रोकर की डिटेल डालेंगे। जैसे अभी यहाँ पर मेरी डिटेल ब्रोकर की डली हुई है और टोकन के लिए जनरेट टोकन पर क्लिक करेंगे। जनरेट टोकन करने के बाद वैलिडेट टोकन करेंगे। तो जब आप जनरेट टोकन करेंगे तो ये आपको इस तरीके से ब्रोकर की वेबसाइट पर लेके जाएगा और यहाँ पर आपको डिटेल वगैरह फिल करनी है, अपनी आईडी पासवर्ड टीओटीपी वगैरह डालना है। तो डालने के बाद आपको टोकन मिल जाएगा और टोकन मिलने के बाद आप ट्रेड कर सकते हो। अब यहाँ हम मैं आपको दिखाता हूँ, ये Bridge, Bridge का ट्रेड हिस्ट्री है जहाँ पर कुछ सिग्नल्स दिखाई दे रहे हैं। अभी मैं इसको क्लियर कर रहा हूँ और हम अब नए इंडिकेटर को इस्तेमाल करेंगे और इंडिकेटर के थ्रू ट्रेडिंग करेंगे। तो सबसे पहले प्रोसेस यही है कि आपको अपना ब्रोकर यहाँ पर लिंक कर लेना है, क्योंकि ब्रोकर में, ब्रोकर के अकाउंट में ही ट्रेड जाएगा अपना, ठीक है। तो ब्रोकर अकाउंट बहुत ज़रूरी है। उसके बाद आपको यहाँ पे जाना है सेटिंग के टैब में और इधर आपको फ्रीबीज दिखेगा। फ्रीबीज में आप डाउनलोड कर सकते हैं कोई भी इंडिकेटर। आज का वीडियो हम सुपर ट्रेंड पे बनाएंगे, तो सुपर ट्रेंड को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद इस तरीके से सुपर ट्रेंड का इंडिकेटर आएगा। इसको आपको यहाँ से कॉपी का कट जो भी आप करना चाहो आप कर सकते हो। उसके बाद आपको मेटाट्रेडर 4 में जाना है और उसके बाद इस इंडिकेटर को पेस्ट करना है। पेस्ट करने के लिए फाइल पे जाकर ओपन डेटा फोल्डर में जाकर एम क्यू एल फोर में जाना है। यहाँ पर एक नया फोल्डर इंडिकेटर के फोल्डर में क्रिएट कर सकते हो। जैसे मेरे पास यहाँ पर ये है ऑलरेडी और सुपर ट्रेंड का इंडिकेटर भी है ऑलरेडी। आपके पास नहीं है, आप पेस्ट कर सकते हो। यहाँ पर पेस्ट करेंगे तो उसके बाद आपको यहाँ पर आना होगा नेविगेटर विंडो में। यहाँ पर MT4 की तीन विंडोज़ के बारे में मैं साथ ही साथ बताता चलूँ। लेफ्ट में जो दो विंडो आप देख रहे हैं ऊपर और नीचे, ऊपर वाली विंडो का नाम है मार्केट वॉच और नीचे वाली विंडो को नेविगेटर कहते हैं। राइट साइड की जो विंडो है उसे चार्ट विंडो जिसको कहते हैं।
यहाँ पर अब देखेंगे आप ALGOBRIDGE के फोल्डर में आपको सुपर ट्रेंड का इंडिकेटर दिख रहा है। अब हमें क्या करना है, अब हमें जिस भी सिंबल में ट्रेड करना है उस सिंबल को हमें क्रिएट करना होगा अपने प्लेटफॉर्म ALGOBRIDGE में। तो यहाँ पर आपको जब आप सेटिंग के टैब में जाएंगे तो यहाँ पर आप सेट करेंगे कि कौन से सिंबल में आपको ट्रेड करना है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दो सिंबल अलग-अलग सिलेक्टेड हैं, जिसमें कि एक निफ्टी है और एक स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है। अभी जो टाइम है उसमें आपकी मार्केट जो है एनएससी की बंद हो चुकी है, तो मैं आपको सिल्वर माइक्रो में ट्रेड करके दिखाऊंगा। ये तेईस फरवरी का कॉन्ट्रैक्ट मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया और इसमें क्वांटिटी यहाँ से आप डाल सकते हैं, वन क्वांटिटी मैंने यहाँ पर ऐड कर दी। तो अब जो हम सिल्वर माइक्रो में ट्रेड जनरेट करेंगे वो हम करेंगे यहाँ से। इसमें हमें सिल्वर माइक्रो का चार्ट लगाना है और चार्ट लगाने के बाद ये बेसिकली अगर आप देखें तो इसमें हम जो यूज़ करते हैं सुपर ट्रेंड वो ये यूज़ करते हैं दस तीन या दस चार का आप यूज़ कर सकते हो जो अच्छा परफॉर्म करता है। लेकिन अभी क्योंकि मुझे आपको सिग्नल जनरेट करके दिखाना है तो मैं ये वाला यूज़ नहीं करूँगा। फिलहाल मैं आपको जस्ट अप्लाई करके दिखा रहा हूँ कि इसमें बाय सेल के सिग्नल इस तरीके से आते हैं, कब बाय का सिग्नल आएगा कब सेल का सिग्नल आएगा ये आपको जानकारी मिल जाएगी। अगर आप कम टाइम फ्रेम यूज़ करना चाहते हैं तो आप पाँच मिनट का टाइम फ्रेम भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अगर आप पाँच मिनट का टाइम फ्रेम यूज़ करेंगे तो पाँच मिनट के टाइम फ्रेम के हिसाब से आपको सिग्नल्स दिखाई देंगे, जैसे कि आपको यहाँ पर ग्रीन और रेड कलर के सिग्नल्स दिखाई दे रहे हैं, इस तरीके से सिग्नल दिखाई देंगे। जैसे यहाँ पर अभी अगर इसकी डिटेल की बात करूँ तो पाँच मिनट के चार्ट में इसने बताया हमें कि बाय का सिग्नल आया है sixty nine thousand two hundred fifty nine पे, टोटल ट्रेड्स जो वन सिक्सटी फोर हुए हैं एंड टोटल प्रॉफिट जो है वन वो है one twelve hundred five thirty six points का। तो ये प्रॉफिट एक सौ चौंसठ ट्रेड का, एक सौ चौंसठ ट्रेड को डिवाइड करेंगे तो पर ट्रेड का प्रॉफिट आपको यहाँ पर समझ में आ जाएगा कि कितना हुआ। अब ये तो था कि मेन टाइम फ्रेम किस तरीके से इसको आपको इस्तेमाल करना है। अभी मुझे आपको सिग्नल जनरेट करना है तो मैं इसका टाइम फ्रेम और कम करूँगा और मैं इसको वन मिनट करूँगा। वन मिनट करने के बाद मैं सुपर ट्रेंड की जो सेटिंग है उनको भी काफ़ी फास्ट करूँगा, क्योंकि काफ़ी फास्ट करने से ही जल्दी जल्दी सिग्नल यहाँ पर प्रेजेंट होंगे। तो मैं इसको वन और ज़ीरो पॉइंट टू कर रहा हूँ, ठीक है। अब इसके बाद आगे के पैरामीटर्स के बारे में मैं आपको समझाता चलूँ तो सबसे पहले यहाँ पर इंट्राडे का ऑप्शन दिया है, फॉल्स या ट्रू। अगर आप इंट्राडे को ट्रू करते हैं तो एक टाइम सेट कर सकते हैं कि किस टाइम से किस टाइम तक आपका ट्रेड हो, उस टाइम से उस टाइम तक आपका ट्रेड होगा और उसके बाद आपका ट्रेड क्लोज हो जाएगा, ऑटोमेटिकली स्क्वायर ऑफ हो जाएगा अगर आपने एम I S use किया है तो। तो अब यहाँ पर दूसरा है एक method, trade method. Trade method में आपको मेट्रो दिख रहा है, मेट्रो के अलावा दो ऑप्शन और होते हैं, ओनली बाय और ओनली सेल। अगर आप चाहते हैं कि आज के दिन सिर्फ बाय का ही ट्रेड हो तो आप ओनली बाय सिलेक्ट करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि आज के दिन सिर्फ सेल का ही ट्रेड हो तो आप ओनली सेल करेंगे। अगर आप ओनली बाय सिलेक्ट करते हैं तो सिर्फ बाय के सिग्नल्स आने पर ये ट्रेड लेगा और जब भी कभी सेल का सिग्नल आएगा तो ये बाय के सिग्नल को क्लोज कर देगा, लेकिन सेल नहीं करेगा, क्योंकि हमने डिसाइड किया है कि हमारा सिग्नल ओनली बाय का ही ट्रेड होना चाहिए। उसके बाद ऑप्शन आता है स्टॉप लॉस का। स्टॉप लॉस को आप ट्रू या फॉल्स कर सकते हैं। अगर आप स्टॉप लॉस को फॉल्स रखेंगे तो स्टॉप लॉस नहीं जाएगा, अगर आप स्टॉप लॉस को ट्रू रखेंगे तो आपका स्टॉप लॉस भी यहाँ पर मार्केट में जाएगा। उसके बाद स्टॉप लॉस की तीन अलग-अलग ऑप्शन हैं, नॉर्मल, ट्रेलिंग और ब्रेक इवन।
तो ब्रेक इवन और ट्रेलिंग अलग अलग तरीके के स्टॉप लॉस होते हैं। ब्रेक इवन में आपका जो नया हाई बनता जाता है उस हाई माइनस लो पे आपका हाई माइनस स्टॉप लॉस पे आपका स्टॉप लॉस रहता है और ट्रेलिंग में कुछ स्टेप्स ऊपर जाने के बाद आपका स्टॉप लॉस ट्रेल होता है। अधिक जानकारी के लिए आप हमारे पिछले वीडियोस देख सकते हैं, उसमें हमने प्रॉपर बताया है किस तरीके से ट्रेलिंग स्टॉप लॉस और ब्रेक इवन स्टॉप लॉस काम करते हैं। उसके बाद आता है टारगेट। टारगेट ऑन कर देंगे तो आपका टारगेट ट्रू हो जाएगा और टारगेट में आपके टारगेट पॉइंट्स भी लग सकते हैं। जितने भी पॉइंट आप लगाएंगे उतने पॉइंट के हिसाब से टारगेट लगेगा। जैसे अभी मैंने यहाँ पे 50 पॉइंट सिलेक्ट किया। उसके बाद ऑप्शन आता है दोस्तों अलर्ट ऑन ऑफ का। अलर्ट ऑन करेंगे तो नया सिग्नल आने पे आपको अलर्ट मिलेगा, अगर अलर्ट को ऑफ रखेंगे तो नया सिग्नल आने पे ट्रेड में आपको ट्रेड सिर्फ जाएगा लेकिन अलर्ट नहीं आएगा। Re entry true, re entry true करने का मतलब ये है कि अगर पिछली बार कोई एंट्री हुई और उसमें टारगेट या स्टॉप लॉस लगता है और उसके बाद मार्केट फिर से उसी रेंज में आती है तो दोबारा से बाय सेल का एंट्री करना है नहीं करना है। दूसरा है यहाँ पे सेम ट्रेड, यहाँ पर एक ऑप्शन है सेम ट्रेड नेक्स्ट डे, मतलब कि अगर आपको मतलब कि अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग कर रहे हैं और अगर आपने ये ऑप्शन ऑन किया तो नेक्स्ट डे जैसे ही मार्केट खुलेगा तो अगर आपका पिछला सिग्नल जो पिछले डे में अगर ट्रेंड मार्केट का अप चल रहा है तो अगले दिन सुबह सुबह मार्केट खुलने के बाद आपका फिर से बाय हो जाएगा और उसके उसके बाद आगे का ट्रेंड कंटिन्यू रहेगा। ठीक है, तो ये है same day same trade day next day on off का बटन। उसके बाद आते हैं ALGO TRADING की प्रॉपर्टी पे। तो सबसे पहले ALGO TRADING के लिए एपीआई ट्रेडिंग को ऑन करना होगा, अगर आप ये नहीं करोगे तो आपका ट्रेड नहीं जाएगा। उसके बाद आपको दिखता है यहाँ पे यूज़र की, यूज़र की आपको प्लेटफॉर्म से मिलती है। यहाँ पर आप जाएंगे और ऑथेंटिकेशन के सेक्शन में जाएंगे, यहाँ पर यूज़र की है, इसको कॉपी कर लेना है, कॉपी करके इसको प्लेटफॉर्म पे पेस्ट कर देना है। बस इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना है। आपको बस ये दो जो चीज़ें ध्यान रखनी है कि अगर क्वांटिटी आपको इंडिकेटर से लेनी है तो इसको आप ट्रू करेंगे, अगर क्वांटिटी आपको जो आपने वहाँ पर सेट की है Bridge में तो वही चलनी है तो इसको आप फॉल्स करेंगे। और यहाँ पर आप N R M L M I S जो भी आप करना चाहते हैं, इंट्राडे ट्रेड करते हैं एम आई एस करेंगे। Market order normal, trade type normal, यहाँ पर एक ऑप्शन दे रहा है मोड नॉर्मल और ऑप्शन। अगर आप एन एस सी ऑप्शन में ट्रेडिंग करते हैं तो आपको ऑप्शन का सिलेक्ट करना है, अगर नॉर्मल करते हैं तो नॉर्मल सेलेक्ट करना है। उसके बाद A T M I T M का ऑप्शन दिया है जो कि एन एस सी के ऑप्शंस के लिए काम करता है। अभी हम एम सी एक्स के चार्ट में लगा रहे हैं तो उसमें इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अब उसके बाद हमने किया इसको ओके और उसके बाद हमने किया इसको क्लोज। तो अभी आप देख पाएंगे कि यहाँ पर काफ़ी सारे सिग्नल्स बन गए और एक सिग्नल का भी नोटिफिकेशन भी आया है हमें। ठीक है, तो उस सिग्नल में ट्रेड हुआ या नहीं उसको हम आगे देखते हैं। उससे पहले मैं आपको बताता हूँ कि टर्मिनल विंडो पर आने के बाद आपको यहाँ पर एक्सपर्ट का एक टैब मिलता है और एक्सपर्ट के टैब में आपको सारी जानकारी मिलती है कि आपका ट्रेड हुआ या नहीं हुआ। यहाँ पर देखिए आप, यहाँ पर दिख रहा है कि सक्सेस मैसेज प्लेस्ड सक्सेसफुली, एक ट्रेड जो है वो सक्सेसफुली प्लेस हो चुका है सेल का, जो कि सेल का एरो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है।
उसके बाद आपका जब भी बाय का एरो आएगा या फिर स्टॉप लॉस टारगेट लगेंगे तो उनकी जानकारी आपको यहाँ पर एक्सपर्ट के टैब में मिल जाएगी। अब चलते हैं प्लेटफॉर्म पर और देखते हैं ट्रेड हुआ या नहीं। उसके लिए आपको जाना होगा ट्रेड इन्फो के टैब में और ट्रेड इन्फो के टैब में आपको Bridge टूल हिस्ट्री पे जाना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपको दिख रहा है कि ये मेरा अकाउंट है Alice blue का normal silver micro 23 February future sell हुआ एक lot quantity super trend normal के इंडिकेटर के साथ, और ये था इवेंट एंट्री का। अगर इवेंट में आपका वाइस वर्सा आएगा तो यहाँ पर वो पुरानी ट्रेड को क्लोज करेगा और नई ट्रेड बनाएगा। उसके लिए भी हम दो चार मिनट तक इसको वेट करते हैं और देखते हैं, नए सिग्नल का वेट करते हैं। जैसे ही नया सिग्नल आएगा तो हम देखेंगे किस तरीके से वो यहाँ पर शो कर रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक नया अलर्ट दिखा, सेल स्टॉप लॉस ट्रिगर्ड। अब यहाँ पर हम जाके देखेंगे अपने एल्गो के प्लेटफॉर्म पे कि क्या हमें दिखा रहा है। यहाँ पर आप देखिए ये हमें दिखा रहा है कि स्टॉप, यहाँ पर दिखा रहा है इवेंट में स्टॉप और ये लग गया है स्टॉप लॉस। अब ये, ये ट्रेड हमारा ख़त्म हो गया। तो यहाँ पर इस तरीके से आपको इवेंट की भी पूरी जानकारी मिलेगी कि वो स्टॉप लॉस लगा है, टारगेट लगा है, क्या हुआ है, और साथ ही साथ कौन से इंडिकेटर से सिग्नल आया है, कितना क्वांटिटी का सिग्नल आया है, बाय आया है, सेल आया है, सिंबल का नाम, ये सारी की सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाती है। उसके बाद जब भी कोई नया ट्रेड होगा उसके बारे में भी जानकारी आपको मिल जाएगी। जैसे कि अभी नया ट्रेड हुआ है, अगर आप फिर से ब्रिज हिस्ट्री में जाके देखेंगे तो आपको एक और ट्रेड यहाँ पर दिखाई देगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि नया ट्रेड का एंट्री यहाँ पर दिखा रहा है बाय का, और टाइमिंग आप देख सकते हैं चार बज के बयालीस मिनट। तो इस तरीके से यहाँ पर आपके सिग्नल जनरेट होते हैं। सुपर ट्रेंड में जैसे जैसे मैंने आपको बताया क्या क्या पैरामीटर्स होते हैं उनको आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। जो कि बाय सेल के पैरामीटर्स हैं उन्हें आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। जो भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ये इस हिसाब से आप अपने इनपुट्स को चेंज कर सकते हो। इंट्राडे ट्रेडिंग करना है तो इंट्राडे कर सकते हो। सिर्फ बाय के सिग्नल लेने हैं तो ओनली बाय कर सकते हो। स्टॉप लॉस टारगेट रख सकते हो। नॉर्मल ट्रेलिंग अलग अलग स्टॉप लॉस आप यहाँ पे रख सकते हो। उसके अलावा टारगेट लगा सकते हो, टारगेट के अलावा अलर्ट ऐड कर सकते हो, और अगर अगले दिन फिर से पुराने ट्रेंड पे ही ट्रेड करना है तो उसके लिए ये वाला बटन है सेम ट्रेड नेक्स्ट डे वाला, इसको आप ऑन कर सकते हो। उसके बाद एपीआई ट्रेडिंग ऑन ऑफ करने का फंक्शन है, अगर आप इसको ऑफ कर देंगे तो उसके बाद सिग्नल बनेंगे, अलर्ट आएंगे, लेकिन ट्रेड नहीं जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आपका ट्रेड भी नहीं जाएगा और सिग्नल बनेंगे, सिर्फ यही होगा। तो ये था दोस्तों कि आप सुपर ट्रेंड इंडिकेटर के साथ हमारे एल्गो के प्लेटफॉर्म पे किस तरीके से काम कर सकते हैं। अगर आपको ये सब समझ में आया और आपको पसंद भी आया तो आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आपको मैनुअली हमें कॉल करना होगा हमारे दिए हुए नंबर्स पे, क्योंकि अभी हमारा पेमेंट गेटवे जो है वो अभी बिल्ड हो रहा है, थोड़ा बहुत में वक्त लगेगा, थोड़ा बहुत कंफर्मेशन चाहिए, तो जब तक के लिए आप मैनुअल पेमेंट कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप यहाँ पर want to automate your strategy पे क्लिक करके बाय कर सकते हैं। सब्सक्रिप्शन बाय करने का चार्जेस फाइव हंड्रेड रुपीज़ है। MT4 के साथ अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो MT4 के फाइव हंड्रेड अलग से आपको टोटल हज़ार रुपये का पेमेंट करना होगा। पेमेंट करने के बाद हम आपका सब्सक्रिप्शन एक्सटेंड कर देंगे और आपको MT4 के डिटेल्स दे देंगे। उसके साथ साथ आप ट्रेडिंग कर सकते हो। आपको बहुत मज़ा आने वाला दोस्तों अगर आप इस प्लेटफॉर्म के साथ ट्रेडिंग करेंगे, क्योंकि ये एल्गो के साथ साथ आपको मैनुअल ट्रेडिंग करने का भी मौका देता है। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे मार्केट वॉच है और यहाँ पर मान लीजिए मुझे कोई ट्रेड करना है, जैसे मैं आपको यहाँ पर सेल करके दिखाता हूँ और यहाँ पे मैंने तीन लॉट को सेल किया, यहाँ पे MIS किया और यहाँ पे मैंने प्लेस किया, तो देखिए मेरा प्लेस ऑर्डर हो गया। यहाँ पर आप ऑर्डर बुक में जाके ये भी देख सकते हैं कि ऑर्डर किस तरीके से यहाँ पर प्लेस हुआ है। देख सकते हैं आप ALGOBRIDGE से तीन लॉट का ऑर्डर गया है मेरा। अब यहाँ पर आप Bridge टू ट्रेड हिस्ट्री में देखेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे वो ऑर्डर नहीं दिखा रहा, क्योंकि वो Bridge का ट्रेड नहीं है, वो MT4 का ट्रेड नहीं है, वो सिर्फ और सिर्फ हमारा प्लेटफॉर्म का ट्रेड है। तो प्लेटफॉर्म के ट्रेड की वजह से ये यहाँ पर दिखा रहा है और रिजेक्ट भी दिखा रहा है। तो चलिए दोस्तों, मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब मैं आपको बताऊंगा कुछ और इंटरेस्टिंग हमारे प्लेटफॉर्म के बारे में। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and happy trading.